हालेलुया। आज का जो वचन परमेश्वर ने दिया है मुझे बहुत अद्भुत है, बहुत अद्भुत है। मैं आपके लिए वो वचन पढ़ना चाहूंगा। पहले वचन पढ़ता हूं 25 का, जेनेसिस 25 का 21, 22, 23 निकालेंगे। हालेलुया। मैं ये वचन पढ़ूंगा, बाद में हमारी बच्चियां पढ़ेंगे। हालेलुया। 21, ध्यान से इस वचन को समझने की कोशिश करिए, पहले तो सुनिए और फिर समझने की कोशिश करिए। हालेलुया। 25, उत्पत्ति 25, 21, 22, 23। इसहाक की पत्नी बांझ थी, इसलिए उसने उसके लिए यहोवा से प्रार्थना की। यहोवा ने उसको उत्तर दिया और उसकी पत्नी रिबेका गर्भवती हुई, परंतु बच्चे उसके गर्भ में ही झगड़ने लगे। तब उसने कहा, यदि ऐसा है तो मैं जीवित कैसे रह सकती हूँ? अतः वो यहोवा से पूछने को गई और यहोवा ने उसे उससे कहा, तेरे गर्भ में दो जातियां हैं और तेरी कोख से निकलते ही अलग अलग दो राज्य हो जाएंगे। एक राज्य दूसरे से अधिक शक्तिशाली होगा और बड़ा तो छोटे के अधीन होगा। Praise the Lord. हम सब प्रार्थनाएं करते हैं और हम सब प्रार्थनाओं में चाहते हैं कि हमारी प्रार्थना पूरी हो और परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं को पूरा करता भी है। हालेलुया। लेकिन अक्सर देखा गया है कि जब भी हमारी प्रार्थनाएं पूरी होती हैं, जब भी हमें हमारा मांगा हुआ मिल जाता है, तो बहुत सी बात ऐसा हम देखते हैं कि हमारा जो प्रेम है, हमारा जो समर्पण है, वो परमेश्वर के लिए कम हो जाता है। जैसे हमको आशीषित पैसा मिला, हमने मांगे कि हमको परमेश्वर लाख रुपए की पगार दे दे, हमारे अद्भुत तरीके से हमको नौकरी दे दे, पचास हजार की नौकरी दे, लाख रुपए की नौकरी दे, हमारा धंधा अच्छा हो। कोई माँ नहीं बन पाता, कहते हमें माँ बना। एक बहन आती थी हमारे यहाँ, सोलह साल तक उसका बच्चा नहीं था, हर जगह घूम के आई। जब परमेश्वर ने उसको दिया तो दो आपका जुड़वा बच्चे हुए। हालेलुया। और जैसे जुड़वा बच्चे हो गए वो घर में बैठ गई। तो क्या होता है, हम जब मांगते हैं परमेश्वर से तो परमेश्वर हमारी इच्छाओं को पूरा करता है, और जैसे ही हमारी इच्छाओं को पूरा करता है तो वो अभिषेक, वो आशीष जो हमें मिलता है, जो प्रार्थना के जरिए परमेश्वर ने हमें दिया है, हमारी झोली भर दी है, हम उस आशीष में इतने खो जाते हैं कि हम परमेश्वर को भूल जाते हैं। यस, हमारा ध्यान परमेश्वर से डाइवर्ट हो जाता है, उस अभिषेक की तरफ चला जाता है। Hallelujah, praise the Lord. लेकिन वो गलत है। Bible कहती है, वचन बताता है कि हमें एक प्रार्थना जब हम करते हैं कि परमेश्वर हमें आशीष दे, हमें आशीषित नौकरी दे, हमें आशीषित बच्चा दे, हमें आशीषित लड़का दे, हमें आशीषित एक बच्ची दे, हालेलुया, हमारा धंधा अच्छा हो। हम जब प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर जरूर आपकी प्रार्थना सुनता है। लेकिन परमेश्वर चाहता है कि जो आशीष वो आपको देता है उसको आप कैसे यूज करें।
ताकि आप अपनी बुद्धि से यूज करेंगे तो वो आशीष आपके जीवन में गलत तरीके से आप उसको यूज कर पाएंगे, और उस अभिषेक की वजह से शैतान आपको वर्गलाएगा और आप कहीं और खो जाएंगे। परमेश्वर कहता है कि मुझे साहब मांगो तो मैं दूंगा। आप मांगते कि मुझे पैसा दीजिए, खाने के लिए पैसा नहीं है, बच्चे हैं, पैसा दो, पैसा दो, पैसा दो, मुझे आशीष दो, घर दो, और परमेश्वर आपको आशीष दे देता है, आपको पैसा दे देता है। और जब पैसा दे देता है तो आप पूछते नहीं कि परमेश्वर इस पैसे को मैं कैसे यूज करूं। और होता क्या है कि पैसा आपके सिर पर चढ़ जाता है, वो नौकरी आपके सिर पर चढ़ जाती है। कह रहे नहीं नहीं, बहुत टाइम, बहुत समय बहुत हो गया है, रात को बारह बजे आता हूँ, बॉस क्या कहेगा, संडे को नहीं जा सकता हूँ, शनिवार को नहीं जा सकता हूँ, अरे कैसे Bible पढ़ूँ, अरे कैसे प्रार्थना करूँ, नहीं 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 कर सकता यार, इतना काम है, नहीं यार नहीं समय मिल रहा है, कैसे करूँ, अरे आप देख रहे हैं ना कैसे जाऊं मैं, प्रार्थना में कैसे आऊं। वो अभिषेक ने आपका दिमाग खराब कर दिया। आप नहीं जान रहे हैं कि परमेश्वर ने ही आपको दिया है। हेलो, परमेश्वर आपको दे रहा है और परमेश्वर चाहता है कि उस अभिषेक का, उस आशीष का आप सही उपयोग करें। आपको मैं बताऊं, आप जो कुछ भी मांगते हैं, परमेश्वर उस आशीष को, उस चीज को अनंत काल के लिए देना चाहता है। हेलो, आप समझे ही नहीं। आप जो भी कुछ मांगते हैं, परमेश्वर उसे अनंत काल के लिए देना चाहता है, कम समय के लिए नहीं देना चाहता हूं। आप अभी के लिए मांगते हैं, अभी चाहिए मुझे, मेरी प्रार्थना अभी पूरी हो, मेरी इच्छा अभी पूरी हो जाए। लेकिन परमेश्वर आपको कोई भी चीज जो आपको देना चाहता है, वो चाहता है कि वो अनंत काल के लिए आपके साथ रहे। Praise the Lord. इसलिए बहुत जरूरी है कि आप उस अभिषेक को सही उपयोग करें, उस आशीष को सही उपयोग करें मिलने के बाद। Praise the Lord. मिलने के बाद उसका सही में उपयोग करें कि यस, तो परमेश्वर का आशीष आपको निरंतर और अनंत काल के लिए मिलेगा। यहां पर रिबिका से हम कुछ सीखते हैं। रिबिका ने, रिबिका बांझ थी, हालेलुया, बरतुएल की बेटी थी, और बांझ थी। हालेलुया। उसका कोई बच्चा नहीं हो रहा था और उसने प्रार्थना की। हमने देखा किस तरीके से भाई, हम इक्कीस वचन दोबारा पढ़ेंगे, पच्चीस का इक्कीस। इसका इसहाक की पत्नी बांझ थी, इसलिए उसने उसके लिए यहोवा से प्रार्थना की। यहोवा ने उसको उत्तर दिया और अपनी और उसकी पत्नी रिबका गर्भवती हुई। Praise the Lord, hallelujah. तो पहली प्रार्थना रिबिका ने क्या की कि मुझे बच्चा चाहिए, मैं बांझ हूं, मेरी कोख बंद है। पहली प्रार्थना उसने क्या की कि मुझे बच्चा चाहिए। Hallelujah, praise the Lord. He she knows कि मेरी मैं बांझ हूं, मुझे बच्चा चाहिए। हालेलुया। दूसरी प्रार्थना क्या की उसने, देखिए आप, रिबिका ने दो प्रार्थनाएं की हैं। दूसरी प्रार्थना उसने क्या की, बाईसवां, कि परंतु बच्चे उसके गर्भ ही में झगड़ने लगे। तब उसने कहा यदि ऐसा हुआ तो मैं जीवित कैसे रह सकती हूं। और तब यहोवा से पूछने को गई, पूछने को गई, यानी कि तब यहोवा से दूसरी प्रार्थना की उसने। हालेलुया। और यहोवा ने उसको बताया, यहोवा ने उसको बताया कि यहोवा ने उससे कहा कि तेरे गर्भ में दो जातियां हैं, तेरी कोख से निकलते ही अलग अलग दो राज्य हो जाएंगे, एक राज्य दूसरे से अधिक शक्तिशाली होगा और बड़ा तो छोटे के अधीन होगा। हेलो। जब उसने उस आशीष को जो परमेश्वर ने दी थी उसको कैसे उपयोग करे, उसके संग कैसे डील करे, जब उसने परमेश्वर से पूछा तो परमेश्वर ने उस रहस्य को बताया कि जुड़वा बच्चे हैं, बड़ा जो है वो छोटे के अधीन होगा। अलग बात है, असंभव है कि बड़ा बड़ा होना चाहिए, वो छोटे के अधीन कैसे होगा? Praise the Lord. ये रहस्य परमेश्वर ने उसकी दूसरी प्रार्थना में बताया उसको। अगर वो प्रार्थना नहीं करती, प्रेज the Lord, तो क्या, तो क्या वो जान पाती? नहीं जान पाती। वो परमेश्वर की चुनी हुई बच्ची थी। मैं अपने आशीष को कैसे उपयोग करूं? मुझे परमेश्वर ने दास बनाया है। मैं बॉलीवुड में था, बारह फिल्मों का हीरो रह चुका हूं, डायरेक्ट करता था मैं सीरियल्स वगैरह, अनाउंसर था दूरदर्शन पर, न्यूज़ पढ़ता था मैं दूरदर्शन पर, और मैं बहुत पापी था, बहुत पापी था। शराब भी पीता था, सिगरेट भी पीता था, गलत काम करता था। लेकिन परमेश्वर से मैं घुटने टेक के प्रार्थना करता था कि प्रभु मुझे मिलिए, कौन है जो मेरे दिल में सुकून ला सकता है, शांति ला सकता है। मैं ढूंढता था, मैं हर जगह गया हूं और परमेश्वर ने मुझे चुन लिया।
आमीन। परमेश्वर ने मुझे चुन लिया और अपना दास बनाया। Praise the Lord. तो पहली मेरी प्रार्थना कहां शुरू हुई कि मुझे परमेश्वर अपना दास बना ले, मुझे चुन ले, मेरा उद्धार कर, मुझे पापों शापों से मुक्त कर। हालेलुया। और दूसरी मेरी प्रार्थना कि जब तूने मुझे अपना दास बनाया है तो मैं इसका कैसे उपयोग करूं। हालेलुया। जो तू मुझे वरदान दे रहा है, जो तू मुझे अभिषेक दे रहा है, जो तू मुझे ज्ञान दे रहा है, उसका मैं सही इस्तेमाल करूं प्रभु। आमीन। तो यानी कि मेरी पहली प्रार्थना से मेरी दूसरी प्रार्थना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हेलो, अगर मैं दूसरी प्रार्थना नहीं करूंगा तो मैं उस अभिषेक को यूज नहीं कर पाऊंगा, मैं अपनी बुद्धि से यूज कर पाऊंगा। जो मुझे पास अच्छा लगेगा उस, उसकी उसकी प्रार्थना करूंगा, जो मुझे अच्छा नहीं लगेगा परमेश्वर के वचन के अनुसार नहीं चलूंगा, क्योंकि मैं परमेश्वर का वचन जानता ही नहीं हूं। Praise the Lord. आपको ये प्रार्थना करना जरूरी है। रिबिका ने दूसरी प्रार्थना की कि प्रभु दया कर, ये जो बच्चे लड़ रहे हैं मैं क्या करूं। और प्रभु ने कहा कि ये दो जातियां हैं, ये दो राज्य हैं जो तेरे गर्भ में हैं, और जो बड़ा है वो छोटे के अधीन होगा। हालेलुया। उसने इस बात को थाम लिया, उसने इस बात को पकड़ लिया। Praise the Lord. Hallelujah. और क्या हुआ आप देखिए, मैं आपको बताता हूं। इसका 27 का 5 से 13 पढ़िए बेटा, 27 का 5 से 13। जब इसहाक बूढ़ा हुआ तो इसहाक ने चाहा कि मैं अपने बच्चों को आशीष दूं। हालेलुया। देखिए, उस समय पुराने जमाने में जो पिता का आशीष परमेश्वर के आशीष के तुलना में होता था, यानी कि जो पिता बोलता था मरने समय अभिषेक के वचन बोलता था, वो वचन सत्य कहे जाते थे। हालेलुया। तो यहां पर इसहाक ने कहा कि अब मैं मरने पर हूं और मैं अपने बड़े पुत्र को अभिषेक आशीष देना चाहता हूं मरने से पहले, ताकि परमेश्वर का आशीष उसे मिले। हालेलुया। ये उसने सोचा और वो उसने देना चाहा, लेकिन ये रिबिका को पता लग गया कि जो इसहाक है वो अपने बड़े बेटे एसाव को आशीष देना चाहता है। Praise the Lord. Hallelujah. ध्यान से समझने की कोशिश करिए। जब गर्भ में उसने दूसरी प्रार्थना की थी तो परमेश्वर ने कहा था कि तेरे अंदर, तेरे गर्भ में दो जातियां हैं, दो राज्य हैं अलग अलग, और जो बड़ा है वो छोटे के अधीन होगा। वो जानती थी कि मेरा जो बड़ा बेटा है एसाव वो याकूब के अधीन होगा, और यहां पर पिता जो है इसहाक वो बड़े बेटे को आशीष देना चाह रहा है। हेलो, आप लोग समझ रहे हैं? जो पिता है वो बड़े बेटे को आशीष देना चाहता है। अगर बड़े बेटे को आशीष देगा तो बड़ा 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 बन जाएगा और छोटा बड़े के अधीन हो जाएगा। लेकिन परमेश्वर की योजना क्या है कि छोटा आमीन। हेलो, अगर हम अपने जीवन में आशीष के लिए प्रार्थना करते समय ये जानेंगे कि जो मुझे अभिषेक मिला है, जो मुझे आशीष मिला है, जो मुझे पैसे मिले हैं, जो मुझे नौकरी मिली है, जो मेरा धंधा बढ़ रहा है, उसका मैं परमेश्वर के राज्य के साथ साथ कैसे उपयोग करूं, कैसे उपयोग करूं अपने उस आशीष का, कहीं खो ना जाऊं, कहीं वो आशीष मेरे दिमाग को उल्टा ना कर दे। Praise the Lord. घमंड परमेश्वर बर्दाश्त नहीं करता, याद रख लीजिए। घमंड से चढ़ी हुई आंखें परमेश्वर बर्दाश्त नहीं करता। नीति वचन छह का सत्रह अठारह अगर हम पढ़ेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि घमंड से चढ़ी हुई आंखें परमेश्वर बर्दाश्त नहीं करता है। Praise the Lord. इसीलिए हम अगर दीनता और नम्रता के संग उस आशीष के संग रहना चाहते हैं जो परमेश्वर ने हमको दिया है, विश्वास करिए, अगर परमेश्वर के आशीष को आप ईमानदारी के साथ, परमेश्वर के अनुग्रह के साथ, परमेश्वर के अंडर रहते हुए उसका उपयोग करेंगे, वो आशीष कभी खत्म नहीं होगा, कभी खत्म नहीं होगा। लेकिन जैसे ही वो आशीष मिलता है, हम उस आशीष को अपना बना लेते हैं। मेरा है, मैंने कमाया, मैंने अपनी बुद्धि से लिया है, मैंने मेहनत की थी, मैंने पढ़ाई की थी, अरे मैं उस आदमी से जाकर मिला, अरे मैंने उस बहन से बात की, अरे मैंने कहा। ये जो मैं है ना, वो आपको खत्म कर देगा। आप और मैं कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। हमारे जीवन में जो हो रहा है वो परमेश्वर की इच्छा से हो रहा है। ये परमेश्वर का अनुग्रह है। हमें तो बस अपने जीवन को उसके अनुग्रह से चलाना है। हमें उससे कहना है कि तू हमारा हाथ पकड़ और तू हमें ले चल, क्योंकि तेरी योजनाएं मेरे लिए आशीषित है, तूने मेरे लिए योजनाएं बनाई हैं। Bible कहती है जन्म लेने से पहले, मां की कोख में आने से पहले तू मुझे जानता है। Bible कहती है आ, अपना इर्मिया, इर्मिया एक का पांच, जल्दी पढ़िए, इर्मिया एक का पांच।
गर्भ से रचने से पहले ही मैंने तुझ पर चित्त लगाया।
गर्भ में रचने से पहले ही मैंने तुझ पर अपना चित्त लगाया, मन लगाया। आपको संसार में लाने से पहले उसने आप पर मन लगाया। ये सोचिए वो आपसे कितना प्यार करता है। ना आपका रूप बना था, ना कोई स्वरूप था, ना आपकी सांसें थी, ना आप में प्राण था, ना आत्मा उसने दी थी, तब उसने आप पर अपना चित्त लगाया। सोचिए उसने जो योजनाएं आपके लिए बनाई होंगी वो कितनी अच्छी होंगी।
उसने जो आपके लिए योजना, उसने आपको आपकी मां की कोख में आने से पहले आप पर अपना मन लगाया, और Bible कहती है कि उसने हमारे लिए अपनी योजनाएं बनाई हैं जो हानि की नहीं है, लाभ की हैं। हालेलुया। जिसने आपको मां की कोख में आने से पहले जान लिया कि आप में क्या कमी होगी, आप में क्या गुण होंगे, आप क्या कर सकते हैं, आप क्या नहीं कर सकते हैं, आपको कहाँ पैदा करने वाला है, किन माँ बाप के घर में डालने वाला है, किल, किस कुल में पैदा करने वाला है, गोरा करने वाला है, काला पैदा करने वाला है, क्या पैदा करने वाला है, ऊंचा पैदा करने वाला है, छोटा पैदा करने वाला है, सब कुछ उसने डिसाइड कर लिया। हालेलुया। उसके बाद उसने आपके लिए योजनाएं बनाई और हम धरती पर पैदा होते ही उन योजनाओं को हटा देते हैं, हम अपने योजनाओं के अनुसार चलते हैं। कितनी बड़ी बेवकूफी है, कितनी बड़ी बेवकूफी है। वो राजा अधिराज, वो परमेश्वर, वो महान पिता, वो मेरा पापा, उसने मेरे लिए योजनाएं बनाई हैं, मेरे बच्चे के लिए योजनाएं बनाई हैं। हालेलुया। मेरे भाई, हर सुबह घुटने पे आकर आपको पूछना चाहिए कि प्रभु आज मैं कैसे चलूं, आज मैं किस दिशा में जाऊं। हेलो, अगर आप सफलता चाहते हैं, अगर आप सफलता चाहते हैं, यहोशू एक का आठ निकालिए, यहोशू एक का आठ।
व्यवस्था की ये पुस्तक तेरे चित्त से कभी न उत- उतरने पाए, इसे में दिन रात ध्यान दिया रहना, इसलिए कि जो कुछ उसमें लिखा है उसके अनुसार करने की तू चौकसी कर, क्योंकि ऐसा ही करने से तेरे सब काम सफल होंगे।
हाँ, हाँ, आमीन। हेलो, ऐसा ही करने से व्यवस्था की पुस्तक तेरे मन से, तेरी आंखों के सामने से ना हटे। यह है व्यवस्था की पुस्तक, यह है व्यवस्था की पुस्तक। परमेश्वर यहोशू को बोल रहा है, तुझे मेहनत करने की जरूरत नहीं है, तुझे अपनी बुद्धि लगाने की जरूरत नहीं है, तू यहोवा की पुस्तक, हालेलुया, व्यवस्था की यह पुस्तक तेरे मुंह से कभी दूर ना हो, परंतु इस पर दिन रात ध्यान करना, दिन रात ध्यान करना। हालेलुया, ध्यान करते रहना, जिससे तू उसमें लिखी हुई बातों के अनुसार आचरण करने के लिए सावधान रहे, तब तू अपने मार्ग को सफल बना सकेगा और सफलता को प्राप्त करेगा। हेलो, अगर आपको सफलता को प्राप्त करना है, आपको व्यवस्था की पुस्तक को, Bible को, पवित्र शास्त्र को अपने मन में लगाना ही पड़ेगा और उसके अनुसार चलना पड़ेगा। आज सबसे बड़ी गलत जो शैतान हमारे जीवन में काम करता है, हम पढ़ते तो हैं, सुनते तो यहां पर हैं, करते अपने मन की हैं और हम कुछ नहीं कर पाते। ये भाई ऐसा कर रहा है, हम ऐसा करने लगे, वो भाई ऐसा कर रहा है, हम ऐसा करने लगे। अरे परमेश्वर ने आपके लिए योजनाएं बनाई हैं, उससे पूछो, मेरे पापा क्या योजना है मेरे लिए? हेलो, वो जीवित है, वो जीवित है और उसकी आत्मा धरती पर है, और अगर आपने उसको पा लिया तो उसकी आत्मा आपके अंदर है। Praise the Lord, hallelujah. उसकी आत्मा आपके अंदर है, वो आपको बताना चाहता है और आप पूछते नहीं है कि मैं क्या करूं। दुनियावी चीजों में आप घूमते रहते हैं, अपने बच्चों को सुबह शाम तक बेस्ट टू बेस्ट स्कूल पे डालेंगे, बहुत अच्छी बात है। अठारह अठारह घंटे बच्चा पढ़ाई कर रहा है, पढ़ाई कर रहा है, पढ़ाई कर रहा है, वेरी गुड, लेकिन एक घंटा भी Bible नहीं पढ़ रहा है, एक घंटा भी व्यवस्था की पुस्तक नहीं पढ़ रहा है जो सफलता देगी। कौन सी गारंटी देती यूनिवर्सिटी आपकी? कोई यूनिवर्सिटी है गारंटी देने वाली कि आप फर्स्ट क्लास लाएंगे, मैं आपको दूंगा लाख दो लाख रुपए की सर्विस दूंगा, आपका जीवन सुरक्षित होगा? है कोई? आप एक महीना फीस ना दें, निकाल देंगे आपको, निकाल देंगे आपको। ये गारंटी दे रही है, ये व्यवस्था गारंटी दे रही है। अगर दिन रात तू इसमें बना रहेगा, आमीन, ये पुस्तक गारंटी दे रही है और मैं इसकी गारंटी पे ही चलता हूं। हालेलुया। बहुत लोग पूछते हैं मुझसे, क्या आप पास्टर सुबह शाम तक बैठे रहते हैं, Bible पढ़ते रहते हैं, प्रार्थना करते रहते हैं? मैंने कहा मेरा यही काम है, क्योंकि मुझे यही सिखाया है, मेरा यीशु यही कहता है। आमीन। परमेश्वर ने जहां आपको रखा है, आपको यह पूछना है, मुझे कैसे अपने जीवन को चलाऊं। अब ये जीवन आपका नहीं है, अगर आप इस जीवन को अपना समझते हैं तो बेवकूफी करते हैं। पहला कुरिन्थियों छह का उन्नीस निकालो लीजिए, फर्स्ट कुरिन्थियों छह का उन्नीस, जल्दी निकालो। ये जीवन आपका नहीं है, आप पवित्र आत्मा के मंदिर हैं। पवित्र आत्मा का, पवित्र आत्मा आप में वास करता, करता है, पवित्र आत्मा आप में रहता है, लेकिन आप अपने नहीं हैं। पहला कुरिन्थियों छह का उन्नीस।
क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवित्र आत्मा का मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है और तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है और तुम अपने नहीं हो?
हाँ, आमीन। तुम अपने नहीं हो, हम अपने लिए जी रहे हैं, हम अपनी बुद्धि से जी रहे हैं। कितनी बड़ी बेवकूफी है जब मेरा जीवन मेरे लिए है ही नहीं। तुम अपने नहीं हो, तुम मेरे हो। क्या कहने जा रहा है परमेश्वर? तुम मेरे हो। बोलिए, मैं परमेश्वर का हूं, मैं यीशु का हूं। आप सोचिए कि जब आप उसके हैं तो आपकी चिंता आपकी है, उसकी है? आपका बोझ किसका है? आपका है, उसका है? आपके बच्चे किसके हैं? उसके हैं, आपके हैं? मैं, आप क्या सोच रहे हैं? लेकिन फिर भी आप अपनी बुद्धि से नहीं, मैं मेहनत करूंगा, मैं करूंगा और परमेश्वर के वचन पे नहीं चलूंगा। हेलो, आप नहीं पा सकते। आप अपनी बुद्धि से कुछ नहीं पा सकते, कुछ नहीं पा सकते हैं। आपको देने वाला परमेश्वर है, इसलिए आप भटक रहे हैं, इसलिए आप भटक रहे हैं। लेकिन जैसे ही रिबिका ने देखा कि मेरा जो पति है इसहाक, वो एसाव को आशीष देने वाला है। Hallelujah, praise the Lord. क्योंकि उसने कहा एसाव को आशीष मिल गई तो परमेश्वर का वचन सिद्ध नहीं होगा जो परमेश्वर ने भविष्यवाणी की थी, जो परमेश्वर ने दर्शन में मुझे कहा था। हालेलुया। क्यों? क्योंकि एसाव ने अपने अधिकार का उपयोग नहीं किया। एसाव ने अपने अधिकार को बेच दिया। पच्चीसवां वचन, पच्चीसवां उत्पत्ति पच्चीस अट्ठाईस से तैंतीस।
इसहाक एसाव के अहर का मांस खाया करता था, इसलिए वह उस, उससे प्रीति रखता था, पर रिबिका याकूब से प्रीति रखती थी।
हाँ। हाँ।
एक दिन याकूब भोजन के लिए कुछ दाल पका रहा था और एसाव जंगल से थका हुआ आया।
हाँ। हाँ।
तब एसाव ने याकूब से कहा,
एसाव क्या करता था? शिकारी। हेलो, शिकारी था एसाव। ध्यान दीजिए, मारता था खाता था, मारता था खाता था। आज का हर मसीह शिकारी हो गया है। आपको इमीडिएट चाहिए, इमीडिएट। मारो खाओ, अभी प्रार्थना के अभी मिले, अभी प्रार्थना के अभी मिले, अभी प्रार्थना के अभी मिले। हेलो, आप समझ नहीं रहे।
ऐसा आप शिकारी था, मारता था खाता था, मारता था खाता था, इसलिए उसे भूख बर्दाश्त नहीं हुई। आप आजमाइश में क्यों आते हैं? अभी प्रार्थना की और कल उत्तर नहीं दिया, नहीं नहीं ये चर्च अच्छा नहीं है, ये पास्टर सही नहीं है, और यीशु मसीह भी अभी सही नहीं है, क्रूस पर मरा था कि नहीं, चलो दूसरे मंदिर में चलते हैं, कहीं दूसरी मूर्ति के पास चलते हैं जहां लाइन लगी होगी या हजारों की लाइन लगी, हाँ ये सही है, क्योंकि आपको मार के इमीडिएट खाना है। हेलो, आपको मार के इमीडिएट खाना है। ऐसा आप मारता था खाता था, मारता था खाता था। परमेश्वर का स्वभाव उसमें नहीं है। परमेश्वर का स्वभाव दीनता में है, प्रेम में है। हालेलुया।
हालेलुया।
पढ़िए जल्दी से पढ़िए।
और एसाव जंगल से थका हुआ आया।
हाँ
तब एसाव ने याकूब से कहा, वह जो लाल वस्तु है उसी लाल वस्तु में से कुछ खिला, क्योंकि मैं थका हूँ।
हाँ, उस लाल वस्तु देखिए, आप आपके अंदर जब कोई भावना नहीं होती है, आपके अंदर जब ठहराव नहीं होगा ना मेरे भाई, तो आप पहचाने, आपको पता ही नहीं कि आप क्या मांग रहे हैं। वो दाल को भी नहीं पहचान रहा है, वो लाल वस्तु कह रहा है, वो पहचानना नहीं चाहता है ये क्या चीज बन रहा है। नहीं नहीं मुझे कुछ दे दे तू। उसको विश्वास ही नहीं कि परमेश्वर है जीवन, परमेश्वर जीवन देने वाला है, उसको विश्वास ही नहीं है। इतना वो शरीर की अभिलाषाओं में है। मेरा मेरा मेरी भूख, मेरी भूख, मेरा पैसा, मेरी सर्विस, मेरी सर्विस चली गई तो क्या होगा? अरे चर्च तो दोबारा मैं, मैं ये कर लूंगा, मेरा पैसा चला गया, ये चला गया तो क्या होगा? अरे अब आपका चर्च तो दोबारा आ जाऊंगा मैं। पैसे के पैसे के मामले में, सर्विस के मामले में, धंधे के मामले में आप पहचान ही नहीं रहे हैं परमेश्वर को। आप परमेश्वर के सामर्थ्य को पहचान ही नहीं रहे हैं। उसको समझ ही नहीं आ रहा कि दाल है कौन सी, लाल जो भी मुझे दे दे, मुझे दे दे। हेलो, परमेश्वर ने हमें संयम की आत्मा दी है। परमेश्वर ने हमें संयम की आत्मा दी है। हमारा परमेश्वर हमारे साथ है। हालेलुया। हमें अपनी भूख पर कंट्रोल करना है। शैतान हमारी भूख का फायदा उठाता है। जब यीशु मसीह चालीस दिन उपवास में थे, Bible कहती है कि जब वो भूखा हुआ, कब शैतान आया परीक्षा करने के लिए? चालीस दिन के बाद। चालीस दिन चालीस रात जब यीशु मसीह रोटी के लिए भूखा हुआ, जब वो कमजोर हुआ, शैतान आया।
और शैतान ने कहा अरे ये पत्थर है, तू तो परमेश्वर का पुत्र है, इसको बोल रोटी बन जाए। जब आप कमजोर होते हैं ना तो शैतान आपको वरगलाता है, आपकी बुद्धि बंद कर देता है। जब आप कमजोर होते हैं तो आपकी बुद्धि बंद हो जाती है। जब आप कमजोर होते हैं तो गुस्सा करते हैं और गुस्से में आप गलत गलत निर्णय लेते हैं। जब आप कमजोर होते हैं, आपकी भूख आपको कमजोर कर रही है। दानियल को जब गुलाम बनाकर, दानियल को और उसके साथियों को जब गुलाम बनाकर परमेश्वर लेकर आया था, नबूकदनेस्सर लेकर आया था उसको बेबीलोन में, और उससे कहा गया था कि तीन साल तक इनको मेरा खाना खिलाओ। राजा ने कहा था, आज्ञा दी थी कि मेरी मेज पर जो खाना होगा वो दानियल को खिलाओ तीन साल तक। उसमें मदरा भी थी, उसमें रोस्ट मटन, चिकन, मछली, कबाब, हर चीजें थी, रोज सुबह शाम तक तीनों टाइम। दानियल ने कहा नहीं खाऊंगा मैं, नहीं खाऊंगा मैं, क्योंकि वो जान गया था तीन साल तक मैं लगातार इस खाने का अगर मैं आदी हो गया, अगर मैं इस भोजन का आदी हो गया तो ये भोजन ही मुझे परीक्षा में डाल देगा। मुझे सुख का आदी नहीं होना है, मुझे एसी का आदी नहीं होना है, मुझे कार का आदी नहीं होना है, क्योंकि अंतिम समय है, रैप्चर है, मुझे यीशु के साथ जाना है। Praise the Lord. अपने आप को कंफर्ट जोन से निकालिए, अपने आप को कंफर्ट जोन से निकालिए कि नहीं मुझे कंफर्ट नहीं चाहिए। याद है यूहन्ना बपतिस्मा वाला? याद है जंगल में इंतजार कर रहा था, क्या पहने हुए? ऊंट के रोएदार कपड़े जो चुभते थे। उस खाल को आप एक घंटा पहन लीजिए। हालेलुया। तीस साल तक उसने पहने थे। यूहन्ना बपतिस्मा वाला ये ऐसे ही यूहन्ना बपतिस्मा वाला नहीं था। बचपन से उसने रोएदार कपड़े ऊंट के, जिसमें आराम नहीं होता है, जिसमें आप आराम नहीं कर सकते, हमेशा वो चुभन आपको याद दिलाएगी कि तू प्रभु के लिए है। मुझे ऐसी स्थिति में रहना है, मुझे ऐसी जगह रहना है जहां मुझे मेरा वातावरण याद दिलाए कि मैं सिर्फ यीशु के लिए हूं।
अपने लिए प्रार्थना मत करिए आराम की। इस अंतिम समय में आराम की प्रार्थना मत करिए कि मुझे आराम मिले, कहीं आपका आराम आपको पीछे ना लेके जाए। हालेलुया। इसलिए एसाव के सामने वो दाल थी। पढ़िए बेटा, जल्दी पढ़िए आगे।
याकूब ने कहा, अपना पहिलौठे का अधिकार आज मेरे हाथ बेच दे।
हाँ,
एसाव ने कहा, देख मैं तो अभी मरने पर हूँ, इसलिए पहिलौठे के अधिकार से मेरा क्या लाभ होगा?
हाँ, मैं मरने पर हूं।
याकूब ने कहा,
आमीन। क्या वो मर जाता? एक वक्त का नहीं खाता तो मर जाता? हेलो, मुझसे बात करिए, मर जाता वो? जो प्रभु को नहीं जानता, जो सिर्फ अपने बारे में सोचता हूं, मैं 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 मैं, वो थोड़ी सी चीज भी उसको नहीं मिलती ना, वो कहता मर जाता हूं। आज का मसीह, छोटी सी प्रार्थना आपकी कबूल नहीं होती, आप कहते नहीं प्रभु नहीं है। हालेलुया। मैं मर जाऊंगा अगर मुझे ये नहीं मिलेगा, अगर मेरी ये प्रार्थना पूरी नहीं करे। अरे नहीं प्रभु मेरी प्रार्थना कर, मेरी प्रार्थना पूरी कर। अरे प्रभु अगर ये नौकरी नहीं मिली तो मेरी शादी नहीं होगी। अरे वो लड़की जो मुझसे प्यार करती है वो कहती है पहले नौकरी कर लेता मैं शादी करूंगी। अरे प्रभु दया कर, प्रभु दया कर। आप समझते हैं मेरा अंत हो गया, ये लड़की नहीं तो मैं नहीं, ये सर्विस नहीं तो मैं नहीं, ये धंधा नहीं तो मैं नहीं। हेलो, प्रभु पहले है। वो कहता मैं मर जाऊंगा अगर ये ना मिला तो मैं मर जाऊंगा, अगर ये दाल नहीं मिली, लाल रंग की दाल नहीं मिली तो मैं मर जाऊंगा। उसे अपने अधिकार का, अधिकार के बारे में नहीं समझ रहा है वो। हेलो, संसार की छोटी छोटी चीजें, आपके शरीर की अभिलाषाओं के छोटे छोटे सुख आपको आपके अधिकार से दूर कर देते हैं। आप अपने अधिकार की अहमियत को समझते नहीं कि मेरे पास क्या अधिकार है। उसके पास क्या था अधिकार? मुझसे बात करिए, क्या था अधिकार है साहब के पास? क्या था अधिकार? क्या था अधिकार? बड़ा था वो, उसको बोल सकता था याकूब मुझे खाना दे, बोल सकता था याकूब मुझे खाना दे, मुझे खाना खाना। उसके पास अधिकार था, लेकिन वो अपनी भूख को उस अधिकार से ऊपर लेकर गया। अगर आपकी भूख परमेश्वर से ऊपर चली जाएगी, आपके अधिकार से ऊपर चली जाएगी, आप मसीह का आशीष नहीं पा पाएंगे, नहीं पा पाएंगे। मुझे चाहिए, उस, उसके पास अधिकार था, उसे अधिकार बेचना नहीं पड़ता। बोलता याकूब कल खाना डाल, खाना दे मुझे। बड़ा था वो, लेकिन चूंकि उसकी भूख ने उसकी बुद्धि बंद कर दी थी। आपकी अभिलाषाएं, आपकी शरीर की अभिलाषा और आंखों की लालसा आपकी बुद्धि बंद कर देती है, आपकी सोचने की शक्ति बंद हो जाती है। आंखों की लालसा, बुद्धि का घमंड, लाखों की लालसा, शरीर की अभिलाषा। पहला यूहन्ना दो का सोलह पढ़ लीजिएगा बाद में। आपकी बुद्धि बंद कर देती है। नहीं, मेरी बुद्धि बंद ना हो पवित्र आत्मा, मेरी बुद्धि बंद ना हो, मुझे सही समय में मैं सही निर्णय ले सकूं। हालेलुया। क्या किया उसने? अपने अधिकार को बेच दिया। आगे आगे बढ़ी जल्दी से।
याकूब ने कहा, मुझसे अभी शपथ खा।
हम्म।
अतः उसने उससे शपथ खाई और अपना पहलौठे का अधिकार याकूब के हाथ बेच डाला।
आमीन। आप सोचिए, आपके शरीर की अभिलाषा इस कदर बढ़ जाती है कि आप गलत संगति में आकर गलत निर्णय ले पा-, ले लेते हैं। शरीर की अभिलाषा के लिए आप कुछ भी भेजो, ओके नहीं यार ठीक है यार, अरे मैं हमारी दोस्ती नहीं, अगर तू चाहता है हम लोग साथ में रहें, शाम को तू आता है हमसे मिलने के लिए, ठीक है, साथ में रहना चाहता है, ठीक है, चल सिगरेट का एक पफ मार। अरे नहीं नहीं क्या है यार, मेरे पापा नहीं यार हमारे घर में सिगरेट, अरे ओए अच्छा ज्यादा बनता तू, हम बेवकूफ हैं क्या, हमारा कुछ हुआ क्या, देख क्या स्टाइल लगता है, देख फूक मारता हूं तो फूक निकलता है कुछ, तू फूक मार कुछ निकला, देख मैं फूक मारता हूं। और अब आजमाइश में आ जाते हैं, मेरे दोस्त ना चले जाएं यार, मेरे दोस्त ना चले जाएं, पहली बार दोस्त ने कुछ कहा है, पहली बार मेरे दोस्त ने कुछ मुझसे मांगा है, मेरे दोस्त ने कुछ से मांगा है। हालेलुया, हालेलुया। और हम डूब जाते हैं, हम डूब जाते हैं दोस्तों को खुश करने के लिए, अपने अधिकार को बेच देते हैं। उसने अपने अधिकार को बेच दिया कि मैं अपने अधिकार को बेच देता हूं। हेलो, और आप देखिए जैसे ही उसने अपने अधिकार को बेचा, परमेश्वर का अभिषेक हट गया। आप नहीं जानते, आप अभी का जीवन दे, जी, जी रहे हैं, आप अभी के सुख को देख रहे हैं, आप नहीं जान रहे हैं कि अगर आपने आप अपने अधिकार को बेच दिया, अगर आपने परमेश्वर के अभिषेक के महत्व को नहीं समझा, तो आगे वाला जन्म आपके जीवन में अभिशाप लेकर आएगा। आप नहीं समझ रहे हैं, वो जो अभिशाप सामने दिख रहा है आप नहीं देख रहे हैं, आप अंधे बन चुके हैं। आपकी शरीर की अभिलाषा ने आपको अंधा बना दिया, घमंड पैदा कर दिया आपके अंदर।
इसलिए रिबिका जो कि उसकी मां थी, रिबिका एसाव की मां थी। और क्या बात है सत्ताईस, जेनेसिस सत्ताईस पांच से तेरह के बीच में कि रिबिका ने एक निर्णय लिया। रिबिका ने एक निर्णय लिया कि नहीं, एसाव को ये अभिषेक नहीं मिलेगा, एसाव को इसहाक का आशीष नहीं मिलेगा, क्योंकि परमेश्वर ने कहा है कि छोटा बड़ा, बड़ा जो है छोटे के अधीन होगा। हालेलुया। पढ़िए बेटा, जल्दी पढ़िए।
तब एसाव आहेर करने में मैदान में गया। जब एसाव एसाव के यह बात कह रहा था तब रिबिका सुन रही थी। इसलिए उसने अपने पुत्र याकूब से कहा, सुन, मैं तेरे पिता को तेरे भाई एसाव से यह कहते सुना है, तू मेरे लिए आहेर करके उसका स्वादिष्ट भोजन बना कि मैं उसे खाकर तुझे यहोवा के आगे मरने से पहले आशीर्वाद दूं।
हाँ। हाँ। हाँ जी।
इसलिए अब हे मेरे पुत्र, मेरी सुन और यह आज्ञा मान कि बकरियों के पास जाकर बकरियों के दो अच्छे अच्छे बच्चे ले आ और मैं तेरे पिता के लिए उसकी रुचि के अनुसार उनके मांस का स्वादिष्ट भोजन बनाऊंगी। तब तू उसको अपने पिता के पास ले जाना कि वह उसे खाकर मरने से पहले तुझे तुझको आशीर्वाद दे।
ग्यारहवां, याकूब ने अपनी माता रिबका को उत्तर दिया, परंतु मेरे, मेरे भाई एसाव की देह तो, देह पर तो बाल हैं, जबकि मेरी देह तो चिकनी है। कदाचित मेरा पिता मुझे टटोल कर देखे, तब तो मैं उसकी दृष्टि में धोखेबाज ठहरूंगा और आशीर्वाद के बदले मैं अपने ऊपर शाप ले आऊंगा। पर उसकी माता ने उससे कहा कि हे मेरे पुत्र, वो शाप मुझ पर पड़े, केवल मेरा कहना मान और जाकर वे बच्चे जो मेरे पास ले आ। हालेलुया, प्रेज़ the Lord. यहां पर रिबका कहती है उसका श्राप मुझ पर पड़े, क्योंकि वो जानती है श्राप नहीं होगा, वो जानती है परमेश्वर की योजना कामयाब होगी, वो जानती है कि एसाव ने अपने अधिकार को बेच दिया। जो लड़का अपने अधिकार को बेच देता है वो परमेश्वर के आशीष को नहीं संभाल पाएगा। अगर आप उस अधिकार की इज्जत नहीं करते हैं, अगर आप वैल्यू नहीं करते हैं, तो आपको वो अधिकार नहीं मिलेगा, वो आशीष नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। रिबिका जो है वो भावनाओं में बहने वाली औरत नहीं थी। एक चीज मैं बता दूं, Bible परमेश्वर के राज्य में हमें भावनाओं में नहीं बहना है। आपको याद होगा चौबीसवां अध्याय, जब रिबिका को देखने के लिए एलिएजर गया था और एलिएजर ने कहा था कि मैं रिबिका को देखने के लिए आया हूं और ये यही बातें मेरे संग हुई हैं। तो लाबान और बतूएल की जो बेटी थी, उसका पिता था, उसने कहा कि ठीक है, हमें आपने जो कहा बिल्कुल ठीक है, हम अपनी बेटी को आपको देते हैं, लेकिन हम अपनी बेटी को दस दिन के लिए अपने घर रखना चाहते हैं, क्योंकि रिबिका को उन्होंने पसंद कर लिया था और इसहाक के लिए लेके जाने वाले थे। तो माँ बाप ने कहा कि हम चाहते हैं कि रिबिका दस दिन हमारे घर में रहे। तो एलिएजर ने कहा कोई बात नहीं, आप ये, आप ये आपका निर्णय लीजिए, लेकिन मुझे जाने दीजिए।
तो तब उन्होंने रिबका को बुलाकर कहा था कि रिबका तू बता, दस दिन यहां रहेगी या जाएगी? रिबका ने कहा मैं अभी जाऊंगी। उसने डिसीजन लिया। वो भावनाओं में नहीं बहने, भावनाओं में अगर आप बहेंगे आप खो देंगे, अपने रिश्तों को खो देंगे। भावनाओं में नहीं बहना। ये मेरा पिता है, माँ बाप के संग पता है उसको जाना है, एक उसे मौका मिल रहा है, एक उसे पति मिल रहा है, उसे दूल्हा मिल रहा है। माँ बाप के भावनाओं में उसे नहीं रहना है। वो भावना में रहकर दस दिन के बीस दिन होते, बीस दिन के चालीस दिन होते, फिर लाबान बोलता कि अरे छोड़ के आऊंगा तुझे, फिर बरतुएल बोलता मैं छोड़ दूंगा तुझे, और पता चला कि वो जो आशीष था वो निकल गया। इसलिए जो रिबिका थी वो भावनाओं में बहने वाली नहीं थी, आलसी नहीं थी। वो इमीडिएट उसने डिसीजन लिया, ओके नहीं मैं जाऊंगी, मैं जाऊंगी, ये परमेश्वर की ओर से है, मुझे पति मिल गया है और मैं जाऊंगी। यहां पर उसने निर्णय लिया कि नहीं मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, क्योंकि इसहाक जो है वो because of अपने खाने के लालच में, खाने का उसे इतना शौक है कि वो खाने के लिए अपने बेटे को आशीष देना चाहता है। वो समझ नहीं रहा है। उसने आशीष देने से पहले अपने पत-, अपनी पत्नी रिबका से नहीं पूछा कि मैं इसको आशीष देना चाहता हूं, क्या सही दूं? हालेलुया। पति पत्नी एक दूसरे के पूरक हैं। कोई भी काम पत्नी को पति के बिना नहीं करना चाहिए और पति को पत्नी के बिना नहीं करना चाहिए। कोई भी निर्णय अगर आप जीवन में ले रहे हैं, पत्नी पति को एक साथ मिलकर लेना चाहिए अपने भविष्य का निर्णय। ये बहुत इंपॉर्टेंट निर्णय था कि वो अपने बेटे को, इसहाक जो है अपने बेटे को सारी आशीषें देने वाला था। जो बड़ों को, जो एक अ-, ब-, एसाव को, जो, जो एक पहलौठे को आशीष दी जाती है, लेकिन रिबका जानती थी ये पहलौठा है ही नहीं, ये पहलौठा नहीं रहा, क्योंकि इसने पहलौठेपन का अधिकार तो बेच दिया है। Praise the Lord, hallelujah. क्यों कर पाई वो ये सब कुछ? क्योंकि उसने दूसरी बार प्रार्थना की कि परमेश्वर मैं बांझ थी, मैं मां नहीं बन पा रही थी, और तूने मुझे मेरी कोख खोली है, तू मुझे, तूने मुझे आशीषित बच्चे दिए हैं, अब मैं इन बच्चों के संग कैसे डील करूं? उसने परमेश्वर से पूछा, उसने परमेश्वर से बुद्धि मांगी कि मैं कैसे आगे अपने जीवन को चलाऊं। आपने मुझे नौकरी तो दे दी है प्रभु, अब ये नौकरी में मैं कैसे चलूं ताकि मैं तेरी भी इच्छा पूरी करूं, तेरे राज्य में भी आगे बढ़ूं और तेरी महिमा करूं इस नौकरी के साथ साथ। धन्यवाद, तूने मेरे धंधे को आगे बढ़ाया परमेश्वर। मुझे, मैं प्रार्थना करता हूं, मुझे बुद्धि दे कि इस धंधे के साथ साथ मैं तुझे महिमा कैसे दूं।
धन्यवाद कि मेरी औलाद तूने मुझे दी है। इस बच्चे को जो मैं पैदा करूं तो उसके बाद भी मैं तेरी बनी रहूं, तेरे अनुसार चलूं, वो कैसे करूं, मुझे बुद्धि दे। लेकिन हम दूसरी बार प्रार्थना नहीं करते हैं। हमें एक आशीष मिलता है, उस आशीष में खो जाते हैं। लाख रुपए की तनख्वाह मिल रही है, लाख रुपए में खो गए। आप समझते हैं लाख रुपए का ठीक है, ज्यादा ज्यादा तो होगा, पास्टर को आपका दशांश दे देंगे यार, घर में प्रार्थना कर रख लेंगे, घर में बुला लेंगे, आइए पास्टर घर में आ जाइए, घर में प्रार्थना कर दिया करिए। जब हमारी इच्छाएं पूरी हो जाती है ना, तो हम फिर हम, हम चाहते हैं कि हमारी तरीके से हो काम। हमारा जीवन हमारे तरीके से नहीं चलेगा, चाहे हम कुछ भी हों, उसके तरीके से चलेगा हमारा जीवन। जिस दिन आप ये सोचेंगे कि चाहे मुझे कुछ भी मिल जाए, मेरा जीवन परमेश्वर की दृष्टि से परमेश्वर के अनुसार चलेगा, उस दिन आपका अभिषेक कोई नहीं छीन पाएगा, कोई नहीं छीन पाएगा, कोई नहीं छीन पाएगा। आप समझते नहीं है उसकी पवित्रता। अय्यूब की पत्री तेईस का दस,
परंतु वो जानता है कि मैं कैसी चाल चल चला हूँ और जब वो मुझे मुझ मुझे ता लेगा तब मैं सोने के समान निकलूँगा।
हाँ, आमीन। ये अय्यूब कह रहा है। अय्यूब के समय में Bible नहीं थी, परमेश्वर नहीं था, यीशु मसीह ने क्रूस पर बलिदान नहीं दिया था, पवित्र आत्मा उसके अंदर नहीं था। अय्यूब कैसे रहा? उसके बच्चे चले गए, उसका, उसके मवेशी चले गए, मर गए, सब कुछ उसके जीवन से चला गया, सब कुछ एक घंटे के अंदर वो बर्बाद हो गया, एक घंटे के अंदर। आप सोचिए, उसके बावजूद भी वो कहता है, वो कहता है परंतु वो मेरा चाल चलन जानता है, जब वो मुझे परख चुकेगा मैं सोने के समान निकलूंगा। आमीन। कौन सी चीज उसको जिंदा रखे हुए, कौन सी चीज अभी भी उसे शांति दे रही है, कौन सी चीज उसे शांति दे रही है, कौन सी चीज उसे परमेश्वर से जोड़े हुए है? उसकी पवित्रता, परमेश्वर की धार्मिकता। हालेलुया। चोर आपके पैसों को लेके जाएगा, आपके धन को लेके जाएगा, लेकिन आपकी पवित्रता को नहीं लेके नहीं जाएगा।
अय्यूब को घमंड था अपनी पवित्रता पर कि मैं खरा हूं, मैं पवित्र हूं। हालेलुया। Bible नहीं थी उस समय, यीशु मसीह ने क्रूसिफाइड नहीं हुआ थे उस समय तक, पवित्र आत्मा नहीं थी, दुनिया उसके विरुद्ध थी, उसके दोस्त उसे गालियां दे रहे थे, उसकी बीवी कह रही थी अरे तू मर जा, लेकिन वो कह रहा था नहीं, मैं जानता हूं क्योंकि मेरा खरापन मेरा यीशु जानता है। आमीन। उसके खरेपन ने उसमें शक्ति रखी। उसके पास कुछ नहीं था, उसके पूरे शरीर में फपोले पड़ गए थे, वो ठीकरों से अपने फपोलों को वो खुजली करता था, कुछ नहीं था उसके पास। उसको घमंड था अपनी पवित्रता पर, अपने खरेपन पर घमंड था। इसलिए यीशु मसीह ने, इसलिए परमेश्वर ने शैतान से कहा कि जा, धरती पर एक ही खरा इंसान है। हालेलुया, आमीन। हमें घमंड करना है अपनी पवित्रता पर। आपकी पवित्रता का कोई आंच नहीं लगा सकता आपके सिवा। अगर आप अब अपवित्र होना चाहते हैं तो ही होगा, अगर आप अब अपवित्र नहीं होना चाहते हैं कोई आपको नहीं कर सकता है। ये सब बहाने हैं। दोस्त ने कह दिया, सहेली ने कह दिया, उसने कह दिया, उसने कह दिया, वातावरण ऐसा हुआ, मैं थक गया था, मैं ये हो गया। नो, सब बहाने हैं, सब बहाने हैं। हालेलुया। इसलिए रिबिका जान गई थी, उसने कहा नहीं, मैं नहीं चाहती हूं कि एसाव को, जिसने अपने पहलोठेपन के अधिकार की वैल्यू नहीं की, उसकी कीमत नहीं की, उसको यह आशीष नहीं मिलना चाहिए। उसने अपने बेटे को भेजा। और जब याकूब ने कहा कि अरे अगर हम पकड़े गए तो हमें श्राप दे देगा हमारा पिता, कहता वो सारा श्राप मुझ पर आए, तुझ पर नहीं लगा, क्योंकि मैं कर रही हूं। हेलो, जब आप अपने उस अभिषेक का उपयोग करना चाहेंगे जो मिला है, जो आशीष आपको मिला है, जो परमेश्वर ने आपको दिया है, उसको यूज करने के लिए परमेश्वर की बुद्धि मांगिए। जो आपको धन दिया है उसके यूज करने के लिए परमेश्वर की बुद्धि मांगिए। हम उस समय भूल जाते हैं परमेश्वर को, हम पिता के वचनों को भूल जाते हैं, अपने धन को देखते हैं। इसलिए जब जहाज पर, उस नाव पर अद्भुत अनगिनत मछलियां थीं, पतरस ने देखा, याकूब ने देखा, इतनी मछलियां आज तक हमने नहीं पकड़ी, इतनी मछलियां थीं। यीशु मसीह ने कहा मेरे पीछे हो लो।
आमीन। क्या देखना चाहते थे यीशु मसीह? कि इतना मिलने के बाद भी ये मुझे जानता है या इसके लिए अहमियत क्या है, ये मछलियां या मैं? जो आपको आशीष दे रहा है वो आपके लिए कीमती है या आशीष? आमीन। आज आपको धंधे में एक लाख रुपए का फायदा हुआ, आप आपके लिए लाख रुपए ज्यादा कीमती है या देने वाला लाख? और पतरस ने कहा, जैसे ही देखा उसने कहा चलो पीछे। यीशु मसीह ने हर एक के पीछे कहा चलो मेरे पीछे। क्या मतलब हुआ पीछे चलने का? उसकी सेविकाई की तरह मत करो। उसने कहा मेरे पीछे चलो, इसका मतलब ये नहीं कि मेरी सेवकाई की तरह करो, मेरी सेव-, जैसे मैं सेविकाई कर रहा हूं वैसे करो, नहीं। क्या था मतलब यीशु मसीह का यह कहना कि मेरे पीछे चलो, मेरे पीछे हो लो? मत्ती को भी बोला, अपने चेलों को बोला मेरे पीछे हो लो। क्या मतलब है इसका? मेरे जैसा जीवन जियो, जैसा जीवन मेरा है वैसा तुम जियो। लोग क्या समझते हैं चर्चेस में, मेरे जैसे, मेरे पीछे चलो, यानी कि हम यीशु मसीह के पीछे चलेंगे तो मुर्दों को जिंदा कर लेंगे, अंधों को आंखें दे देंगे, लड़ों को कान दे देंगे। कोई है जो यीशु मसीह के बाद पानी पे चल सका? कोई है जिसने पांच हजार रोटी खाने खिलाया? कोई है जो पानी को दाखरस में बदल सका? हम उसका मुकाबला नहीं कर सकते। हम सिर्फ एक चीज में उसके साथ चल सकते हैं, वो भी उसकी आत्मा के आशीष के द्वारा, कि हम उस जैसे चाल चलें दीनता और नम्रता में, हम उसके अनुसार चलें। और ये वचन अगर आप समझ लेंगे मेरे भाई, आपके जीवन से अशांति दूर हो जाएगी और शांति आ जाएगी। आमीन। एक और एग्जाम्पल दूंगा जल्दी से, उसके बाद मैं बंद करूंगा। एलिशीबा और जकर्या, जिनका बेटा था यूहन्ना बपतिस्मा वाला, हालेलुया, जिनका बेटा था, लूका एक छह सात पढ़िए, छह सात पंद्रह सोलह पढ़ पढ़िए, जल्दी से पढ़िए। उनका बेटा था यूहन्ना बपतिस्मा वाला। वो दोनों, वो दोनों धर्मी थे। एलिशीबा हारून वंश की थी, वो दोनों धर्मी थे, लेकिन उनके औलाद नहीं थी, उनके औलाद नहीं थी। वो प्रार्थना करते थे कि हमें बच्चा हो, वो प्रार्थना करते थे कि हमें बच्चा हो। पढ़िए बेटा
वे दोनों परमेश्वर के सामने धर्मी थे और प्रभु की सारी आज्ञाओं और विधियों पर निर्दोष चलाने वाले थे। उनके कोई भी संतान न थी, क्योंकि इलीशिबा बांझ थी और वे दोनों बूढ़े थे।
पंद्रह सोलह।
क्योंकि वह प्रभु के सामने महान होगा और दाखरस और मदिरा कभी न पिएगा।
अब जब उसे बताया, सुनिए, लिसन लिसन लिसन, अब जब स्वर्गदूत ने बताया कि तेरा बेटा जो तुझसे मांग रहा है उसका क्या होगा, वो प्रेज द लॉर्ड, वो कैसा होगा। पहले उन्होंने प्रार्थना की, एक सेक्शन खत्म हुआ, उन्होंने प्रार्थना की कि हमें बच्चा चाहिए। स्वर्गदूत आया, उसने कहा तेरे बच्चा होगा और वो कैसा होगा। 15-16 जल्दी पढ़िए।
क्योंकि वह प्रभु के सामने महान होगा और दाखरस और मदिरा कभी न पिएगा और अपनी माता माता के गर्भ में से पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो, हो जाएगा और इस्राएलियों में से बहुतेरे को उनके प्रभु परमेश्वर की ओर फिरेगा।
हाँ। हाँ, आमीन। यूहन्ना बपतिस्मा वाले का कैरेक्टर, चरित्र उसके पहला पैदा होने से पहले स्वर्गदूत ने उनको बताया। Praise the Lord, hallelujah. अब जब यूहन्ना पैदा हुआ, वो एक अलग स्टोरी है कि वो कैसे हुआ। अब जब यूहन्ना बपतिस्मा वाला पैदा हुआ, अब ये भविष्यवाणी करता है। कौन? जकर्याह, जो कि याजक था। सोचिए 76, 77, 76, इसी का एक का 76, 77।
और तू हे बालक परम प्रधान का भविष्यवक्ता कहलाएगा।
अब सामने बालक है, जकर्याह का बालक है, वो ये याजक था। जकर्याह कौन था? कौन था? हमेशा ऐसा होता कि इंसान जब बाप होता बिजनेसमैन, कहता मेरा बेटा भी बिजनेसमैन बनेगा। बाप होता है टीचर, कहता मेरा बेटा भी टीचर बनेगा। बाप होता है मैकेनिक, मेरा बेटा भी मैकेनिक बनेगा। जकरिया कौन था? याजक। लेकिन क्योंकि स्वर्गदूत के द्वारा वो जान चुका था कि उसे क्या करना है, अब वो भविष्यवाणी कर रहा है। यूहन्ना बपतिस्मा वाला उसके सामने है, क्या बोल रहा है पढ़िए 76।
और तू हे बालक परम प्रधान का भविष्यवक्ता कहलाएगा,
हाँ, आमीन। आगे,
क्योंकि तू प्रभु का मार्ग तैयार करने के लिए उसके आगे आगे चलेगा।
आमीन, हालेलुया। ये उस प्रार्थना का असर है जब उसने मांगा कि परमेश्वर मुझे बताइए कि मुझे क्या करना है। हे बालक, तू यीशु के आगे आगे चलेगा, तू उद्धार का कारण होगा। उसने ये नहीं कहा परमेश्वर मेरा, मैं तो याजक हूं, मेरा बेटे को भी याजक बनाइए। Hallelujah, praise the Lord. पहले प्रार्थना की कि मेरा, मैं धर्मी हूं, मेरे बच्चा नहीं है। परमेश्वर ने उसे बच्चा दिया, और परमेश्वर ने जब बच्चा दिया तो उसने परमेश्वर की इच्छा को जाना कि परमेश्वर की इच्छा इस बच्चे के लिए क्या है। और जब परमेश्वर ने बताया स्वर्गदूत भेजकर कि परमेश्वर की इच्छा तेरे बच्चे के लिए क्या है, तो वो खुद अपने बच्चे के लिए भविष्यवाणी कर रहा है कि तू लोगों के लिए उद्धार का कारण होगा। आमीन। 80 पढ़िए, 80, 80।
और वो बालक बढ़ता और आत्मा में बलवंत होता गया और इज़राइल पर प्रकट होने के दिन तक जंगलों में रहा।
आमीन। जो माँ बाप बूढ़े हो गए, जो माँ बाप बूढ़े हो गए अपने बच्चे की शक्ल देखने के लिए, अब सोचिए, जैसे ही उन माँ बाप को पता लगा कि मेरे परमेश्वर की इच्छा मेरे बच्चे के लिए क्या है, उन्होंने अपने बच्चे को जंगल में भेज दिया। वहां टिड्डियां खाता था, मां नहीं आती थी नाश्ता लेकर, खाना लेकर, नहीं लिखा है। Praise the Lord. यूं ही यीशु मसीह धरती पर नहीं आया। आप यूं ही यीशु मसीह के सेवक नहीं बन सकते। आपको अगर यीशु मसीह का सेवक बनना है मेरे भाई, आपको बहुत कुछ छोड़ना पड़ेगा। वो जंगल में निर्जन स्थान में रहा तीस साल तक, ऊंट के रो, रोएदार कपड़े पहनकर, खाल पहनकर और टिड्डियां खाता था। उसका बगल में उसके बाप का गांव था, बाप आ सकता था मिलने के लिए। रोज मां कहती कि मैं तो खाली हूं, बूढ़ी हूं, अपने बेटे के लिए लेके जाऊं अच्छा अच्छा नाश्ता। याजकों को तो बहुत कुछ मिलता है मंदिर में खाने के लिए। निर्जन, क्योंकि क्या है, आठवां, आठ, अस्सीवां दोबारा पढ़िए।
और वो बालक ब- बढ़ता और आत्मा में बलवंत होता गया।
आत्मा में बलवंत होता रहा। अगर वो शरीर के अनुसार रहता तो आत्मा में बलवंत नहीं होता। वो तीस साल तक आत्मिक रोटी खाता रहा, आत्मिक जीवन जीता रहा। अगर आपको आत्मिक जीवन जीना है मेरे भाई मेरी बहन, आपको संसार का प्रभाव अपने ऊपर से हटाना पड़ेगा। जब तक आप संसार का प्रभाव अपने ऊपर से नहीं हटाएंगे, परमेश्वर की आत्मा आपके अंदर काम नहीं कर पाएगी। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं, जब आप प्रार्थना करते हैं और परमेश्वर आपको कुछ देता है, धन्यवाद दीजिए। और जो दिया है उसके संग मैं कैसे रिश्ता रखूं, उसके संग मैं कैसे डील करूं, उसका मैं कैसे उपयोग करूं, इस बारे में रोज प्रार्थना करिए, मांगिए, जिससे जो प्रतिफल आपको मिल रहा है उसका अभिषेक आपके ऊपर रहे, उसकी कृपा आप पर बनी रहे, कहीं वो आशीष आप पर हावी ना हो जाए, कहीं वो आशीष आपके दिमाग पर ना चढ़ जाए कि आज मुझे लाख रुपए की तनख्वाह मिली है, अब मैं डेढ़ लाख के लिए जाऊंगा, अब मैं दो लाख के लिए जाऊंगा, फिर वहां पर कुछ दोस्त मिल जाएंगे कि ये भी पार्ट टाइम हम शुरू कर देते हैं यार, वो भी पार्ट टाइम हम शुरू कर देते हैं, और शैतान बल्ले बल्ले करेगा।
क्योंकि शैतान जानता है आप चंगुल में फंस गए। यस, आजकल लोग स्टॉक एक्सचेंज में जा रहे हैं। स्टॉक एक्सचेंज में मैं करता हूं, थोड़ा सा मैं डाल देता हूं स्टॉक एक्सचेंज। ये शैतान की चाल है। स्टॉक एक्सचेंज में पैसा आप डालेंगे, हो सकता है आपका बन जाए पैसा, कोई बड़ी बात नहीं है। दस के बीस भी हो सकते हैं, बीस के सौ भी हो सकते हैं, लेकिन क्या होगा, आपके अंदर से पवित्रता निकल जाएगी और लालच आ जाएगा। आप रोज सुबह उठते ही परमेश्वर को याद नहीं करेंगे, आप लैपटॉप खोलेंगे और देखेंगे आज स्टॉक में कितना बढ़ा है, आज मेरा शेयर कहाँ गया है। आप परमेश्वर से दूर हो जाएंगे। हेलो, कोई भी विचार, कोई भी आशीष मुझे प्रभु से दूर ना करे। याद रखिए, अंतिम समय है, सब कुछ यहीं धरा का धरा रह जाएगा। यीशु मसीह आने वाला है बहुत जल्द। अगर आपने अपने आप को नहीं संभाला, अगर आप अभी भी अपने आप को संसार से अलग नहीं कर पाए, अपने अहम, मेरा पैसा, मेरी दौलत, मेरा धंधा, मेरी नौकरी से अगर आप अपने आप को अलग नहीं कर पाए, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि नौकरी मत करिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं धंधा मत करिए, लेकिन पहला स्थान प्रभु को दीजिए। और अगर आप ऐसा नहीं करते मेरे भाई मेरी बहन, आप बहुत खतरे में, बहुत खतरे में, कुछ नहीं रह जाएगा, ये दौलत सब खत्म हो जाएगी, कुछ नहीं बचेगा। एक बार यीशु आया और अगर आप रैप्चर में नहीं गए, आप क्या सोचते हैं आपकी दौलत आपको बचाएगी? आप रोएंगे, अपनी दौलत को यूज करने के लिए आप रोएंगे, नहीं मिलेगा कुछ भी। और एक बार प्रभु चला गया, खत्म। अभी भी वक्त है, अपने आप को जांचिए, प्रभु में रखिए, प्रभु की आज्ञाओं पे चलिए, परमेश्वर से मांगिए, घुटने टेकिए कि मैं तेरे अनुसार अपना जीवन बिताऊं, तेरी आज्ञाओं के अनुसार चलूं। Hallelujah, praise the Lord. मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा होगा। आज का वचन आपके अंदर गया। कितनों ने आज का वचन ग्रहण किया है? Praise the Lord. बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है।